हेलो एंड welcome आप सभी का। जनगणना एक ऐसा चैप्टर जिसे केवल रटने वाला चैप्टर कहकर ठीक से पढ़ा या पढ़ाया नहीं जाता है, जबकि वास्तविकता यह है कि इसके आंकड़े दस साल के लिए फ्रीज होते हैं, परंतु फिर भी हर एग्जाम में हमें इसे टाइम देना पड़ता है। इसमें सरप्राइजिंग यह है कि हम तब भी कॉन्फिडेंट नहीं होते। तो इसी नज़रिए को चेंज करने के लिए Bhaskarlogy में एक कंप्लीट फैक्चुअल चैप्टर से मैंने क्लास शुरू किया है। यदि आपने फर्स्ट पार्ट नहीं देखा है तो पहले उसे देखें, मैंने उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है और साथ ही ऊपर की आई बटन में भी आप क्लिक करके उसे देख सकते हैं। फर्स्ट पार्ट में मैंने आपको जनसंख्या, जनसंख्या घनत्व, जनसंख्या वृद्धि दर और लिंगानुपात के आंकड़े ग्राफिक्स के माध्यम से याद करवाए हैं। तो शुरू करते हैं इसी कड़ी का दूसरा भाग, जिसमें हम बचे हुए आंकड़े याद करने की कोशिश करेंगे। यदि आप इस क्लास के अंत तक बने रहेंगे तो निश्चित रूप से आपको फायदा होगा। छत्तीसगढ़ में साक्षरता दो हज़ार ग्यारह की जनगणना के आधार पर यदि हम देखें तो छत्तीसगढ़ में सत्तर दशमलव दो आठ प्रतिशत की जनसंख्या साक्षर है। यदि पिछली जनगणना देखें दो हज़ार एक की, तो उसमें चौंसठ दशमलव छः छः प्रतिशत जनसंख्या ही साक्षर थी। इसका मतलब यह है कि इस जनगणना में पाँच दशमलव छः दो प्रतिशत की वृद्धि देखी गई। यदि जिलों की स्थिति देखें तो सर्वाधिक साक्षर जिला दुर्ग है, जहां पर बयासी प्रतिशत जनसंख्या साक्षर है। वहीं सुदूर पिछड़ा जो जिला है सुकमा, वहां पर केवल चौंतीस प्रतिशत की जनसंख्या ही साक्षर है। यदि हम साक्षरता को स्त्री और पुरुष के आधार पर अलग अलग देखें तो पुरुष की जो साक्षरता दर है वह अस्सी दशमलव दो सात प्रतिशत है, वहीं महिलाओं का जो साक्षरता दर है वह केवल साठ दशमलव दो चार प्रतिशत है। आप देख पा रहे होंगे कि महिला और पुरुष दोनों का मध्य मान जो है वही प्रदेश की साक्षरता है सत्तर, महिलाओं की साठ, पुरुष का अस्सी, दोनों की मध्य मान सत्तर, जो कि प्रदेश की जनसंख्या है। पुरुषों की साक्षरता दर के आधार पर यदि जिलों की स्थिति देखा जाए तो सर्वाधिक पुरुष जनसंख्या साक्षर जो है वह दुर्ग जिले में है, उनासी परसेंट का। वहीं सबसे कम जो पुरुष जहां साक्षर हैं वह जिला सुकमा है, जहां केवल चवालीस प्रतिशत पुरुष ही साक्षर है। यदि महिलाओं की साक्षरता के आधार पर जिलों का क्रम देखें तो इसमें सर्वाधिक ऊपर जो स्थिति है वह है धमतरी जिला का, जहां पर उन्यासी परसेंट महिलाएं साक्षर हैं। वहीं सबसे कम साक्षर महिलाएं यदि हैं तो वह बीजापुर जिला में है, केवल इक्कीस प्रतिशत। यदि साक्षरता के आधार पर प्रदेश की स्थिति देखें तो केवल राज्यों में बीसवां स्थान है, वहीं संघ शासित प्रदेशों को लेकर संपूर्ण भारत में प्रदेश का स्थान सत्ताईसवां। नगरीय जनसंख्या मतलब नगरों में निवास करने वाली जनसंख्या। छत्तीसगढ़ में नगरीय जनसंख्या का जो प्रतिशत है वह तेईस दशमलव दो चार प्रतिशत है। डाटा आसान है, आपको याद करने में ज़्यादा कठिनाई नहीं होगी। नगरीय जनसंख्या को हम दो आधारों पर देखेंगे, पहला क्षेत्रफल के आधार पर और दूसरा प्रतिशत के आधार पर। क्षेत्रफल के आधार पर यदि देखा जाए तो सर्वाधिक नगरीय जनसंख्या निवास करती है वह निश्चित रूप से हमारा राजधानी रायपुर है, जहां पर करीब करीब बारह लाख की जनसंख्या नगरों में निवास करती है। वहीं सर्वाधिक कम की बात करें तो नारायणपुर जो जिला है, जो सर्वाधिक पिछड़े जिलों में से एक है, केवल बाईस हजार जनसंख्या ही नगरों में निवास करती है। यदि हम प्रतिशत के आधार पर देखें तो सर्वाधिक प्रतिशत दुर्ग जिले का है, जहां पर जनसंख्या नगरों में निवास करती है। वहीं सर्वाधिक कम की बात करें तो जिला बलरामपुर है, जहां पर केवल चार प्रतिशत जनसंख्या ही नगरों में निवास करती है। ग्रामीण जनसंख्या, आपको पता होगा कि ग्रामीण जनसंख्या और नगरीय जनसंख्या दोनों का योग जो है वह सौ होता है। तो यदि इन दोनों में से कोई भी एक डाटा आपको याद हो तो दूसरा डाटा आप आसानी से निकाल सकते हैं, जैसे कि हमने यहाँ पर किया हुआ है। हमें नगरीय जनसंख्या पता है तेईस दशमलव दो चार प्रतिशत, हमने उसको सौ से माइनस कर दिया तो हमको ग्रामीण जनसंख्या का जो प्रतिशत है वो हमको निकल गया छिहत्तर दशमलव सात छः प्रतिशत। कुल जनसंख्या की यदि बात करें तो एक करोड़ छियानवे लाख सात हजार इकसठ जो जनसंख्या है वह ग्रामीण जनसंख्या है, जो कि गांव में निवास करती है।
सर्वाधिक प्रतिशत ग्रामीण जनसंख्या जिला बलरामपुर में निवास करती है, करीब करीब छियानवे प्रतिशत। वहीं दुर्ग जिला में केवल छत्तीस प्रतिशत ही लोग गांव में निवास करते हैं। आपने देखा होगा जो अभी अभी हमने पढ़ा, शहरी जनसंख्या का जस्ट ये उलट है ग्रामीण जनसंख्या, और आपको याद करने में बहुत आसान। अनुसूचित जाति जनसंख्या, प्रदेश में अनुसूचित जाति जनसंख्या का जो संकेंद्रण है वह प्रदेश के मैदानी भाग में है। मुख्यतः यदि हम देखें तो मुंगेली और बेमेतरा जिला के आसपास एस सी की जनसंख्या सर्वाधिक निवास करती है। पूरे छत्तीसगढ़ में यदि देखा जाए तो जनसंख्या का कुल बारह दशमलव आठ दो प्रतिशत जनसंख्या अनुसूचित जातियों का है। यदि संख्या के आधार पर देखें तो बत्तीस लाख चौहत्तर हजार दो सौ उनहत्तर लोग अनुसूचित जाति के हैं। अनुसूचित जाति की जनसंख्या को हम दो आधारों पर देखेंगे, एक तो जनसंख्या के आधार पर और दूसरे प्रतिशत के आधार पर। जनसंख्या के आधार पर देखा जाए तो करीब करीब चार लाख की जनसंख्या के साथ जांजगीर चांपा जिला जो है वह प्रथम पायदान पर है। वहीं सर्वाधिक कम जनसंख्या जहां पर अनुसूचित जाति रहती है वह दक्षिणी जिला सुकमा है, केवल तीन हजार जनसंख्याओं का ही निवास है। प्रतिशत के आधार पर देखें तो सर्वाधिक प्रतिशत मुंगेली जिला का है, जहां पर करीब करीब सत्ताईस प्रतिशत जनसंख्या अनुसूचित जातियों का है। वहीं सबसे कम की बात करें, सबसे कम प्रतिशत की बात करें तो सुकमा जिला है, जहां पर केवल एक प्रतिशत की जनसंख्या ही अनुसूचित जातियों का है। यदि क्रम की बात की जाए, छत्तीसगढ़ की क्रम की बात की जाए भारत में, तो इसका स्थान अनुसूचित जातियों के आधार पर पंद्रहवां है। चाहे आप केवल राज्यों का ले या संघ शासित प्रदेश दोनों का ले, दोनों ही आधार पर पंद्रहवां है, तो आपको आसानी से याद हो जाएगा। अनुसूचित जनजाति जनसंख्या, आप जानते हैं छत्तीसगढ़ प्रदेश की पहचान अनुसूचित जनजाति बाहुल्य प्रदेश के रूप में। यहाँ पर अनुसूचित जनजातियों का करीब करीब बयालीस प्रजातियां निवास करती है, जिसमें सर्वाधिक जो है गोंड प्रजाति का है, करीब करीब इक्कीस लाख जनसंख्या यहाँ पर निवास करती है। यदि इसका संकेंद्रण देखें तो प्रदेश के उत्तरी भाग में पर्वतीय और पहाड़ प्रदेशों में और दक्षिणी भाग में पहाड़ और पर्वतीय प्रदेशों में इनका संकेंद्रण है। उत्तरी भाग में जहाँ मुख्यतः सरगुजा के पांच जिले और दक्षिणी भाग में बस्तर के जो सात जिले हैं वहाँ पर अनुसूचित जनजाति जनसंख्याओं का मुख्य निवास है। पूरे प्रदेश में यदि देखें तो तीस दशमलव छः दो प्रतिशत की जनसंख्या अनुसूचित जनजातियों का है। यदि जनसंख्या के आधार पर देखें तो अठहत्तर लाख बाईस हजार नौ सौ दो जनसंख्या अनुसूचित जनजातियों का है, एस टी का है। जैसे कि हमने एस सी का पढ़ा वैसे ही हम एस टी का भी पढ़ेंगे, एक जनसंख्या के आधार पर, दूसरा प्रतिशत के आधार पर। यदि जनसंख्या के आधार पर देखें तो एस टी जनसंख्या सर्वाधिक जो है वह जशपुर में निवास करती है, करीब करीब पाँच दशमलव तीन शून्य लाख की अनुसूचित जनजाति जनसंख्या निवास करती है। वहीं सबसे कम की बात करें तो बेमेतरा जिला आता है, जहां पर केवल सैंतीस हजार एस टी के जो पॉपुलेशन है वो यहाँ पर निवास करती है। यदि प्रतिशत की बात करें तो सुकमा जिला में चौरासी प्रतिशत की जनसंख्या, करीब करीब चौरासी प्रतिशत की जनसंख्या सुकमा जिला में एस टी का है। और यदि सर्वाधिक कम कहें तो निश्चित रूप से रायपुर का चार दशमलव तीन शून्य प्रतिशत ही यहाँ पर अनुसूचित जनजाति जनसंख्याओं का है। यदि क्रम की बात करें तो न केवल स्टेट्स में बल्कि यूटीज को लेकर संपूर्ण भारत में छत्तीसगढ़ का जो स्थान है अनुसूचित जनजाति के संबंध में वह स्थान सातवां है। तो आज के क्लास में बस इतना ही। इस चैप्टर के तीसरे भाग में हम छत्तीसगढ़ की जनगणना के जो आंकड़े हैं, जिसे हमने अभी पढ़ा है पहले और दूसरे भाग में, उसका एक तुलनात्मक अध्ययन करने वाले हैं भारत के जनगणना के आंकड़ों के साथ, क्योंकि उससे भी संबंधित बहुत सारे प्रश्न अलग अलग एग्जाम्स में आते हैं। उन्हीं प्रश्नों के कुछ उदाहरण या कुछ प्रारूप मैंने आपके लिए तैयार किए हैं। चाहे आप पीएससी प्रीलिम्स दिला रहे हों, चाहे पीएससी मेंस की तैयारी कर रहे हों, या छत्तीसगढ़ की जो व्यापम के एग्जाम्स हैं उसके लिए तैयारी कर रहे हों, या कोई भी स्टेट लेवल के एग्जाम्स की तैयारी कर रहे हों, आप सभी के लिए ये बहुत इंपॉर्टेंट है। उन प्रश्नों को हम समझने की कोशिश करेंगे, उसका विश्लेषण करेंगे और निश्चित रूप से आपको फ़ायदा होगा। तो यदि आप उसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आने वाले वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। बाकी आज की वीडियो के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you very much. मिलते हैं अगले भाग में।